हे गाइस, आप लोगों को पता होगा कि Laravel 11 रिलीज़ होने वाला बहुत ही जल्द, मतलब कुछ दिनों में आपको देखने को मिल जाएगा, एक या दो सप्ताह के अंदर आपको देखने को मिल जाएगा, या फिर मार्च में तो पक्का देखने को मिल सकता है। हालांकि डेट फिक्स नहीं है, बट मेरा अनुमान है कि मार्च तक आपको Laravel 11 देखने को मिल सकता है। चलिए आपको दिखाता हूँ कि क्या-क्या नया रिलीज़ आ सकता है, उसके बारे में एक आर्टिकल छपा हुआ है 8 फरवरी को, इसको हम लोग थोड़ा सा एक बार रिव्यू कर लेते हैं। सो ये लोग नया, देखिए यहाँ पर लिखा Laravel 11 is not scheduled to be released until quarter one of 2024। So मुझे लगता है कि मार्च तक में ये आ जाना चाहिए Laravel 11। तो पहला जो उन्होंने चेंज किया वह किया है डायरेक्टरी स्ट्रक्चर पर, यानी कि डायरेक्टरी स्ट्रक्चर जो पहले था देखने में बिल्कुल अभी भी वही है, लेकिन उसके अंदर के कुछ फाइल्स इन्होंने हटा दिए हैं या फिर ऑन डिमांड बना दिया है, यानी आप उसको पब्लिश करेंगे तभी आपको वह फाइल मिलेगी, वरना आपको नहीं मिलेगी। जैसे कॉन्फिग की बहुत सारी फाइल्स इन्होंने हाइड की हुई हैं। रूट में आपको A P I dot P H P मिलता था पहले सैंक्टम के साथ, अब वह नहीं मिलेगा, वो आपको करना पड़ेगा मैनुअली अगर आपको चाहिए तो। वैसे वो एक रीजनेबल टास्क I think है कि अगर आपको ए पी आई बनाना है Laravel के साथ तो आपको सैंक्टम A P I dot P H P की आवश्यकता पड़ती है, वरना नहीं पड़ती है। तो एक अच्छा है मेरे ख्याल से चेंज कि अगर जिसको ज़रूरत है ए पी आई बनाने का वह रखे, वरना वह बाय डिफॉल्ट नहीं आएगा। तो ये एक डायरेक्टरी स्ट्रक्चर पे चेंज है, मतलब ऊपर से देखने से आपको सेम लगेगा। मैं आपको दिखाता हूँ कि स्क्रीनशॉट यहाँ पर लगाया है इन्होंने, देख लीजिए। तो नीचे करते हैं, यहाँ पर देखिए आपको 10 और 11 में कंपेरिजन करके, तो 10 और 11 को देखेंगे तो सेम डिट्टो दिखेगा वैसे ऊपर से देखने से, लेकिन जब आप फाइल अंदर देखेंगे तो आपको चेंजेस नजर आएगी। जो यहाँ पर चेंजेस इन्होंने दिखाया है वह आप डिफरेंस यहाँ पर जाकर पढ़ सकते हैं अगर आपको डेप्थ में जानना है उस केस में। इसके अलावा अगर आप Laravel 11 यूज़ करना चाहते हैं तो आपके सिस्टम में php 8.2 या इससे अबव का वर्जन होना चाहिए। 8.1 इन्होंने सपोर्ट ड्रॉप किया है, तो 8.1 अगर आपके सिस्टम में इंस्टॉल है तो Laravel 11 आप यूज़ नहीं कर पाएंगे, because 8.1 आप देख सकते हैं कि 8.1 P H P H P की Official Website है, तो 8.1 यहाँ इनिशियल रिलीज 2021 में हुआ था, 2 साल पहले, और एक्टिव सपोर्ट इनका खत्म हो चुका है 2023 में, 2 महीना पहले, और सिक्योरिटी सपोर्ट 2024 नवंबर में खत्म हो जाने वाला है, इसलिए उन्होंने मेरे ख्याल से 8.2 पर स्विच कर लिया हो। तो 8.2 मिनिमम लगेगा ही लगेगा अगर आपको Laravel 11 यूज़ करना है। सो अगर Laravel 11 यूज़ करना है तो अपने सिस्टम में php को अपग्रेड कर लेना है सभी को। उसके बाद यहाँ पर देखेंगे आपको थोड़ा सा और इन डेप्थ इन्होंने बताया कि no more H T P kernel, ये अब आपको देखने को नहीं मिलेगा। उसके बाद model cast change, model cast में चेंज हुआ, यहाँ पर आप देख सकते हैं, इस वीडियो को प्ले करके आप देखिएगा अगर आपको और डेप्थ में जानना है तो। सर कॉन्फिग फाइल में कुछ, कॉन्फिग में कुछ चेंज हुआ है। उसके बाद एक नया इन्होंने मेथड इंट्रोड्यूस किया है, वंस मेथड, वंस हेल्पर, इस तरीके से मेथड है। उसके बाद डिफ़ॉल्ट माइग्रेशन, यहाँ पर इसको देखिए कुछ रील्स वगैरह भी इन्होंने बना के दिया हुआ है, बढ़िया यार। तो रूट चेंज में जैसे कि मैंने कहा था कि रूट चेंज में अब आपको सिर्फ मिलेगा कंसोल डॉट पी एच पी और वेब डॉट पी एच पी, ये दो ही फाइल आपको मिलने वाले हैं। अगर आपको A P I dot P H P भी चाहिए तो उसके लिए आपको रन करना पड़ेगा ये command P H P artisan install और ए पी आई, इससे आपका A P I dot P H P निकलेगा। उसी तरीके से वेब सॉकेट ब्रॉडकास्टिंग के लिए आपको ये रन करना पड़ेगा, उन्होंने ऐसा लिखा हुआ है। Then एक न्यू अप हेल्थ रूट इन्होंने बनाया हुआ है। फिर ए ऐप की रोटेशन है, कंसोल करना रिमूव्ड हो चुका है, नेम्ड आर्ग्यूमेंट। Then यहाँ पर और भी ये सारी चीज़ देख सकते हैं, मिनिमम सपोर्ट 8.2, जैसे कि मैंने आपको बताया था कि 8.2 मिनिमम सपोर्ट आपको लगेगा। और एसक्यूलाइट मेरे ख्याल से बाय डिफॉल्ट ये डेटाबेस अब एसक्यूलाइट यूज़ करने वाले हैं। If you use SQLite database then Laravel when Laravel 11 will require SQLite 3.3.35.0 और ग्रेटर। और इंस्टॉल कैसे करना है यहाँ पर बताया गया कि कैसे आप laravel 11, वैसे अभी डेव में है, ये प्रोडक्शन में आया नहीं है, तो आप चाहें तो डेव को यहाँ पर देख सकते हैं कि किस तरीके से चेंजेस हैं, क्या चेंजेस हैं। यहाँ पर है अपग्रेड करने का, और यहाँ पर आपको देखने को मिलता है कि php का कौन सा वर्जन होना चाहिए, कब रिलीज़ होगा वह दिखाई दे रहा है, बग फिक्सेस कब तक मिलेगी वह, और सिक्योरिटी फिक्सेस कब तक मिलेगी वह यहाँ पर दिखाया गया है। तो अभी 11 रिलीज़ हुआ नहीं है, जैसा कि यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर लिखा हुआ है कि no official date is set other than quarter one twenty twenty four. So maybe March के सेकंड वीक में ये लोग कह रहे हैं कि इट will be first और second week of March. Okay, but कोई ये हिंट है, श्योर नहीं है कि मार्च में आ ही जाएगा फर्स्ट या सेकंड वीक में। हो सकता है कि थोड़ा सा और डिले, फिर हो सकता है कि फरवरी में ही लास्ट में आपको देखने को मिल जाए। तो ये सारी चीज़ें ध्यान में रखिए। और ये सब है। बाकी अगर आप देखेंगे इसके गिटहब में जाके तो यहाँ पर आपको मिलेगा कि इन्होंने यहाँ पर कुछ चेंजेस किए हुए हैं मेजर, देख, देख लीजिए। दिस पी आर शोज, वैसे ऐसा नहीं है कि डायरेक्टरी स्ट्रक्चर चेंज है तो आपका कोई ब्रेकिंग चेंजेस है, ऐसा नहीं है। बस कुछ फाइल्स जो है वो अब नहीं है, वो ऑन डिमांड पे आएगी और कुछ हटा दी गई हैं साइज़ कम करने के लिए। Size means number of files कम हो गई है। अगर यहाँ कहीं लिखा हुआ मिल जाए मुझे तो मैं आपको दिखाऊंगा। तो यहाँ तो नहीं लिखा हुआ है, आई थिंक इधर देखिए यहाँ लिखा हुआ है 69 फाइल्स ड्रॉप की गई हैं। On a fresh install the file count has dropped by 69 files. Okay, so यहाँ पर बात करें, this PR shows a project structure that uses SQLite by default for local development as well as create that database post composer create project. So I think इन्होंने SQLite को डिफ़ॉल्ट बनाया हुआ है डेवलपमेंट के लिए, और अगर आप MySQL या PostgreSQL use करना चाहते हैं तो वह आप प्रॉम्प्ट में सिलेक्ट कर सकते हैं। ये इनका कहना है जो टेलर हैं उनका, जिन्होंने Laravel को बनाया हुआ है। तो यहाँ पर अगर आप आके देखते हैं इसका, इसके फाइल चेंजेस में, यहाँ पर आके देखिए फाइल चेंजेस में, तो यहाँ आपको मिलेगा। अगर मैं 400 लाइन यहाँ कहीं था कुछ आपको दिखाता हूँ, जस्ट अ मिनट। देखिए यहाँ पर इन्होंने इसको रिमूव किया है, डेटाबेस MySQL इसको रिमूव किया हुआ है, और यहाँ पर सेलेक्ट करके इस तरीके से कुछ चीज़ें लिखी हुई डिफॉल्ट के लिए। यहाँ पर लिखा हुआ है कमेंट में कि Laravel 11.x applications use SQLite as default, ये लिखा हुआ है। सो ये है, और देखते हैं कि जब रिलीज़ होता है फाइनल रिलीज़ तब ये किस तरीके से बन के आता है। अगर प्रोजेक्ट क्रिएट करने की बात करें, आप प्रोजेक्ट क्रिएट क्रिएट कर सकते हैं। अगर नीचे आता है डेव में, अगर आपको अभी सिर्फ देखना है कि क्या है इसमें, तो आप इसको वो भी कर सकते हैं और क्रिएट कर सकते हैं यहाँ पर जाके। पहले आप चेक कर लीजिएगा आपके php का क्या वर्जन है, जैसे PHP dash dash not equal equal dash dash version. और देखिए मेरा अभी php का वर्जन है 8.2.4, मैं इसको अपग्रेड करना चाहूँगा अब 3 में, 8.3 में। सो अभी के लिए फिलहाल 8.2.4 है जिस पर मैं Laravel 11 चला सकता हूँ। तो मैं इसको अगर करूँ CLS और यहाँ पर मैं इसको पेस्ट करूँ Laravel new project name dash dash dev और इंटर की प्रेस करूँ तो मुझे ये मतलब आपका प्रोजेक्ट क्रिएट हो जाएगा, बट मेरे में अभी है नहीं Laravel, इसी वजह से आपको ये नॉट रिकॉग्नाइज दिख रहा है, ठीक है। सो इसको रन करके आप चाहें तो प्रोजेक्ट क्रिएट कर सकते हैं इन केस आपको क्रिएट करना हो। फिलहाल के लिए मैं इसको हटा रहा हूँ, बस मैं इसे आपको दिखाना चाहता था कि आप इस तरीके से क्रिएट कर सकते हैं। इसको करते हैं क्लोज, और यही है इसमें। वैसे तो Laravel का एक मैंने प्लेलिस्ट बनाया, आप यहाँ पर देख सकते हैं ये Laravel की प्लेलिस्ट है जिसमें I think Laravel 7 मैंने बताया होगा अगर मुझे ठीक से याद है तो। तो ये Laravel मैंने यहाँ ऑलरेडी बताया सब कुछ डिटेल में, एपीआई वगैरह सब कुछ बनाना सिखाया है। लेकिन मुझे लगता है कि Laravel का चूँकि देखिए 2023 में लास्ट अपडेट मैंने किया था, ये अभी 24 चल रहा है आपका। सो मुझे लगता है काफ़ी अच्छा व्यू है इसमें। इस प्लेलिस्ट में देखिए 3 लाख 4 लाख लगभग है, वाह क्या बात है। और काफ़ी अच्छा व्यूज़ भी इस पर देखिए, इस पर बहुत अच्छा व्यूज़ है। तो मैं सोच रहा हूँ कि Laravel का एक और प्लेलिस्ट नए नए वर्जन के साथ जो कि 11 रिलीज़ होने वाला है उसके साथ लाया जाए, Laravel 11 और नए डायरेक्टरी स्ट्रक्चर को ठीक से सीखा जाए। सो आप लोग क्या सोचते हैं इस बारे में कि Laravel 11 क्या कोर्स बनाना चाहिए नहीं बनाना चाहिए, नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, जिससे कि हम मुझे थोड़ा सा मोटिवेशन मिल सके अगर मैं इसको बनाऊँ या ना बनाऊँ। और इस बार अगर हम लोग बनाते हैं तो हमारा कोर्स, हमारे कोर्स में प्रैक्टिकल अप्रोच ज़्यादा रहेगा, यानी कि प्रोजेक्ट्स हम लोग देखेंगे और थ्योरेटिकल पार्ट में रिमूव कर दूंगा बिकॉज थ्योरी में किसी को इंटरेस्ट ज़्यादा उतना अब जो जनरेशन है उसको है नहीं। सो नीचे कमेंट कर जरूर बताना है कि आपको Laravel 11 का एक नया कोर्स देखना है क्या। अगर आप कहेंगे तो मैं इसमें एआई भी इन मतलब इंटीग्रेट करना, सब कुछ एआई भी उसमें सिखा दूंगा कि एआई जैसे Laravel एप्लीकेशन में आप अपना लगा सकते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना है, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलना। इस वीडियो को देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।